बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं दोस्त को पहचानो या ना पहचानो, अपने दुश्मनों को जरूर पहचानो और ध्यान रखो उनकी हर एक्टिविटी पर। भारत क्या कुछ ऐसा ही कर रहा है? एक तरफ लाल सागर में कहा जा रहा है कि अब जोरदार एयर स्ट्राइक की तैयारी में है अमेरिका, तो वहीं दूसरी तरफ तुर्की ने एक बेहद खास ड्रोन बनाया है। क्या तुर्की के ड्रोन को भारत का UCV देगा बड़ा जवाब? जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। लाल सागर में ब्रिटेन और अमेरिका दुनिया के सबसे व्यस्त शिपिंग लेन में हुती विद्रोहियों पर हवाई हमले शुरू करने के करीब पहुंच गए हैं, यानी जल्दी उनकी फोर्स RED Sea में बड़ी कार्रवाई शुरू कर सकती है। ब्रिटेन के डिफेंस चीफ ने लाल सागर में ईरान समर्थित हुती विद्रोहियों पर संभावित सशस्त्र प्रतिक्रिया पर बातचीत करते हुए कहा है। ब्रिटेन के डिफेंस सेक्रेटरी ग्रांट शॉप्स ने कहा है कि लाल सागर में व्यापार को बाधित कर रहे आतंकी अब जल्दी ही इसका खामियाजा भुगतने जा रहे हैं। उनको अब इसे और बढ़ाने की इजाजत नहीं दी जा सकती है। ग्रांट शॉप्स ने कहा कि लाल सागर में पैदा हुई परेशानी के समाधान ढूंढने के लिए कूटनीतिक प्रयास किए गए, लेकिन इससे बहुत सीमित सफलता मिली है। हम दुनिया के प्रमुख जलमार्गों में से एक को फिरौती के लिए रखने की अनुमति नहीं दे सकते हैं जो वैश्विक व्यापार करता है। ड्रोन और मिसाइलों के साथ वाणिज्यिक शिपिंग पर हमला हम सभी और हमारी संस्कृति और स्वतंत्रता पर हमला है। इस तरह से नागरिक नौवहन को निशाना बनाने का कोई औचित्य नहीं है। हमें इन अवैध हमलों को तत्काल रोकने की जरूरत है और इसके लिए हम कदम उठाएंगे। द सन की रिपोर्ट के अनुसार 25 नवंबर से लेकर 25 दिसंबर तक 30 दिनों में लाल सागर में हमले का सामना करने वाले 20 जहाजों में से 8 या तो यूके के थे या उनके चालक दल में ब्रिटिश थे। फिर वो यूके के लिए सामान भी ले गए थे। बीपी और मैसक ऐसी प्रमुख शिपिंग कंपनियां इस चिंता के बीच जहाजों को लाल सागर से दूर ले जा रही हैं कि संकट से वस्तुओं की कीमतें बढ़ेंगी और महंगाई भी बढ़ेगी। अगर हुती जीवन और व्यापार को खतरा देना जारी रखते हैं तो हम आवश्यक और उचित कार्रवाई करने के लिए मजबूर होंगे। यमन के हुती विद्रोही लाल सागर में इजराइल और उससे जुड़े जहाजों को निशाना बना रहे हैं। 7 अक्टूबर को इजराइल और हमास के युद्ध के बीच में अब हूतियों ने नए हमले करने शुरू कर दिए हैं। जहां एक तरफ लाल सागर में ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पर एक ट्वीट देख रहे हैं आप। दरअसल ये जो बैकर हैं, यानी कि बख्तियार ड्रोन के मालिकाना कंपनी, उसने इस ट्वीट को जारी किया है और बड़े ही गौरवान्वित होकर इन्होंने पूरी की पूरी वीडियो सोशल मीडिया पर जारी की है।
जिस वीडियो में इन्होंने बड़े अहंकार से बताया है कि इन्होंने अपने नए ड्रोन का परीक्षण किया है और नए ड्रोन के परीक्षण में इन्हें बड़ी कामयाबी मिली है। आपको बता दें, बख्तियार की जो टाइम है वो टाइम बढ़ चुकी है। करीब 32 घंटे तक सत्तावन सौ किलोमीटर की इसने फ्लाइट करी और ये एक तगड़े ड्रोन में आता है, पर भारत के लिए ये अच्छा नहीं है। वहीं दूसरी तरफ अपने स्टील्थ ड्रोन अंका का भी इन्होंने परीक्षण किया और इसको लेकर भी खबरें आई कि अंका भी एक बड़ा ही जबरदस्त ड्रोन बनने वाला है तुर्की का। पहली बात तो ये एक स्टील्थ ड्रोन है, कितना महत्वपूर्ण है इसका अंदाजा आप ऐसे लगा सकते हैं कि अर्दोगन ने गुरुवार को खुद ऐलान करते हुए कहा कि हाँ जी, अंका की जो हमने परीक्षण लिया 8000 फीट के ऊपर तक इसे उड़ा कर देखा गया। स्क्रीन पर तस्वीरें देख सकते हैं आप। इसका डेवलपर है तुर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्री और ये बना रही है इसे। कहा जा रहा है कि ये बख्तियार ड्रोन से भी ज़्यादा ताकतवर होगा। अब इसकी इम्पोर्टेंस ऐसे समझिए कि अर्दोगन ने खुद ट्विटर पर इसके बारे में ट्वीट किया और कहा कि हम आशा करते हैं हमारे देश के डिफेंस के लिए ये एक बहुत ही बढ़िया चीज़ होगी और इसमें advance technology, advance design, advance feature लगे हुए हैं जो तुर्की को मदद करेंगे। अंका थ्री की स्पीड है 150 नॉट की और माना जा रहा है कि इसका पहला फ्लाइट परीक्षण सफल ही रहा है। जल्द अंका थ्री ये बना भी लेंगे। पर सवाल ये उठता है कि भारत क्या इसके लिए तैयार है? तो हाल फिलहाल में भारत ने भी स्विफ्ट ड्रोन को लेकर, जिसे डीआरडीओ का घातक कहा जाता है, उसे लेकर कई परीक्षण किए हैं। भारत लगातार अपने ड्रोनों को अपग्रेड भी कर रहा है। इस बीच भारत का एक प्रोग्राम UCAV बहुत ज़्यादा चर्चा में आ गया है और UCAV के चर्चा में आने की एक बड़ी वजह है कि भारत घातक यूएवी का हाल में ही इन्होंने परीक्षण किया और कहा गया कि ये लगभग बन चुका है और ये अब तैयार है। अगर ये तैयार है तो भारत आगे के लिए काम कर सकता है और आगे के लिए भारत ने काम करना भी शुरू कर दिया है। जो इनका मॉडल है, उस मॉडल को परीक्षण में डाला जा रहा है। इसके तहत भारत क्या बनाना चाहता है? दरअसल भारत बनाना चाहता है एयरक्राफ्ट, यानी कि बी टू बॉम्बर के डिजाइन की तरह बना हुआ भारत का ये ड्रोन भारत की दूसरी सफलता की ओर भारत को बढ़ा रहा है। आपको बता दें, जहां भारत का घातक रेडी हो रहा है तो वहीं भारत एक और प्रोग्राम पर काम कर रहा है जिसे कहते हैं UCAV। और इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि भारत एक एयरक्राफ्ट यानी कि एक फाइटर जेट बना रहा है और वो फाइटर जेट अनमेंड होगा, जिसे कंट्रोल किया जा सकेगा जमीन से, यानी एक बड़ा रूप जो कि बड़ी तबाही मचा सके। अब इसका एक विंड टनल रूप सामने आया है जो परीक्षण चल रहा है। इस परीक्षण में आप देख सकते हैं स्क्रीन पर आर्टिकल। भारत इसको लेकर अब एयरक्राफ्ट बनाने की दिशा में बढ़ता दिख रहा है। आपको बता दें, भारत का ये प्रोग्राम सफल होने का मतलब है कि ड्रोन की दिशा में जो चैलेंज पैदा हो रहे हैं वो चैलेंज हल करने में भारत सक्षम होगा। खैर, जिस तरीके से दुनिया बढ़ रही है उसी दिशा में आगे बढ़ना बेहद जरूरी है। भारत का स्टील्थ यूएवी तैयार हो चुका है तुर्की की तुलना में। तुर्की का अभी तैयार होने की दिशा में है, पर माना जा रहा है कि तुर्की का भी बहुत जल्दी अगर भारत UCAV में सफलता प्राप्त कर लेता है तो समझ लीजिए कि भारत का वो मॉडल तैयार हो जाएगा जिसमें भारत एयरक्राफ्ट से तबाही मचाएगा। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।